शहरवासियों को साउधान करना है इसके लिए कल से केजी से लेके कॉलेजिस तक तमाम स्कूले बंद की जाएगी और यह स्कूले बंद करने का मकसद भी यही है कि अगर बच्चे हमारे स्कूलों में कलासिस में जाते हैं और अगर वो एक बच्चा पॉजिटिव होता है वो वापस घर आता है तो पूरा परिवार उसमें पॉजिटिव हो जाता है यह हमारी अपनी राय या कार्पोरेशन से या आदेश दे रहे हैं कि मालगाओं शहर की तमाम स्कूले बंद करने का कॉलेजेस बंद करने का ऐसा बिल्कुल नहीं है यह महराष्ट में करोना के बढ़ते हुए आकड़े इसके कारण शाषन ने निर्ने लिया कि फिर वापस 31 मार्च तक तमाम स्कूले और कॉलेजेस बंद किये जाएंगे और मैं हमारे शहर की शहरवासियों से कहना चाहती हूँ कि जितनी साउधानी हम बहरतने में कामियाब होंगे उतना हमारा शहर इस बयानक बीमारी से इस वबा से पाक रहेगा आज कल देखने में आ रहा है कि जितनी स्कूले चालू है कोचिंग क्लासेश चालू है तो ये इसमें बहुत जादा भीड भाड रहे रही है मास वोगेरा कभी कोई इस्तेमाल नहीं कर रहा है दूसरा ये कि जो फासला बनाने के लिए हमें कहा गया है कि डिश्टन से बैठे, बच्चों को डिश्टन से बैठाए और मास वगेरा लगाए ये सब चीजें भी उतनी नजर नहीं आरे कि इसका कोई भी पालन कर रहा है ये भी करना चाहिए था और हमको हमारे शाहर को बचाना है इसके लिए मैं सभी लोगों से कहना चाहूंगी कि अवाम से खास सभी उर्दो मराथी पत्रकार जीतने भी है सभी इस चीज़ को आपके माध्यम से शहरवासियों को पहुचाना बहुत जरूरी हो गया है कि इस बढ़ते हुए इस बीमारी के जो बढ़ते हुए हालात पैदा हो रहे है और देश भर में यही हालात है और सुनने में आ रहा है कि यह जो करोना वाइरस जब दोबारा से आ रहा है तो ज्यादा स्ट्रॉंग है तो अभी हमें एक जंग और लड़नी है इसके लिए शहर की अवाम तयार रहे और अभी अपने बच्चों को बिल्कुल भी स तो इस हिसाफ से हमारे पास कुछ नागरिकों की तकरारे थी कुछ सोशल और्गनाइशने ने हमको लिखा था कि जो प्रावेट कोचिंग क्लासे से जो स्कूल से जो पॉलेजे से उनमें बड़ी मात्रा में गर्दी जमा होती है और इसके कारम कोई फैलने की चांसे के मतलग मालेगाव महापालिकाक शेतर के सभी प्रशास की अधिकारी एडिशनल कलेक्टर एडिशनल एसपी यहां के उपविभा की अधिकारी यहां के सभी डॉक्टर प्रावेट डॉक्टर इनकी एकटा मीटिंग ली और उस मीटिंग में हमने सबने मिलकर इस पे सोच व जुचार के बाद हमने अभी ये निरने लिया है कल दिनांक 9.3.21 से आगे 31 माज तक मालिगाव महापालिगाक शेत्र में जितने भी प्राइवेट स्कूल से गॉवर्मेंट स्कूल से कॉलेजे से तो वो हम बंद करने का हमने निरने लिया है सेजुकेशन के लिए प्रवुत्त करने के भी बाद वहापे रखिये आप आउनलाइन आपके क्लासेस रखें क्योंकि ये बहुत जरूरी है फिलाल परिसिती आशादायक नहीं है और जो परिसिती एक साल पहले थी वैसी ही परिसिती अभी वापस ना आए इसके लिए ये प् झाल